The correct representation in six membered pyranose form of the following sugar is, देखिए मैंने इस पे गाइस, इसको पहले तो आप ये ध्यान रखिए, जो ये वाला रिप्रेजेंटेशन है इसको आप बोलते हो फिशर प्रोजेक्शन, है ना। और जो इनको जब आप इस तरह के सर्कल्स में कर देते हो इसको बोलते हो आप हेवर्थ प्रोजेक्शन, ठीक है। इसमें कन्वर्ट करना है कि करेक्ट रिप्रेजेंटेशन क्या होगा। इस पे गाइस मैंने एक ट्रिक बनाई हुई है, जरूर देखें, बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी आपको। उसी ट्रिक को यूज़ करते हुए अब मैं एक्सप्लेन करते हुए बताऊंगा ताकि आपको और यूज़ हो जाए, लेकिन प्रैक्टिस के लिए उसको जरूर देखें। तो थोड़ा सा मैं इसमें आपको एक्सप्लेन भी करता रहूँगा क्योंकि ज़रूरी है इस टाइप के क्वेश्चंस में। अब देखिए इसको कन्वर्ट करना है इनमें किसी में से। यहाँ से काउंटिंग कहाँ से होती है, देखिए सी है, ये one two three four five and ये छठा कार्बन हो गया ना, ये पांच यहाँ से स्टार्ट है बेसिकली, ठीक है। तो ये वाला जो कार्बन होता है जिसमें ओ एच नीचे जुड़ा, सबसे नीचे वाला ये डंडा होता है ना ओ एच, इसको जोड़ते हैं तो राइट में। अब इसका क्या होता है, जो लोन पेयर है ऑक्सीजन का, ये अटैक करता है इसके सी एच ओ पे, करेक्ट। देखिए ये सेम टू सेम रिएक्शन ऐसी है जैसे आपने देखा होगा कि आर ओ एच जब आपके आर सी एच ओ के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, तो ये ओ है वो इस पर अटैक करता है, ये निकल जाता है। तो इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो, C O H O R H, ये इसमें कन्वर्ट हो जाता है। सेम कंसेप्ट ये है, ये वाला ओ एच वाला पार्ट है, ये सी एच ओ ये वाला पार्ट है, ठीक है। तो इस पर अटैक करता है, ठीक है। अब एक और ध्यान रखिए, जो आर सी एच ओ है ये एक प्लेनर स्ट्रक्चर है, यानी ये plane C double bond O R and H. तो जब मैं लोन भी अटैक करता है तो ये ऊपर से भी अटैक कर सकता है और नीचे से भी अटैक कर सकता है, ठीक है। तो इसमें दो तरह के स्ट्रक्चर पॉसिबल होते हैं, हालांकि इसमें आपको जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी पता होना चाहिए, ठीक है। जब ये इस पर अटैक करता है तो ये किस तरह का स्ट्रक्चर बन गया, देखिए ऐसे, ठीक है। अब ये दो स्ट्रक्चर कैसे बन गए, ये आपको मैंने बताया था ये प्लेन है, तो जब ऊपर से अटैक करा तो सपोज ये बन गया और नीचे से अटैक करा तो ये बन गया। डिफरेंस क्या है, बस ये वाला पार्ट है, इसमें डिफरेंस आ जाता है, एक में ओ एच राइट में होता है, एक में ओ एच लेफ्ट में होता है, समझ में आया, ठीक है। तो बस मैं दोनों को साथ में लेके चलूंगा ताकि बाद में इश्यू ना हो। कुछ नहीं था इसमें, बहुत मिनट में बना दिया। अब सिंपल आपको क्या करना है, देखिए one two three four and five, यहाँ से थोड़ा काउंट करना स्टार्ट करें, ठीक है। देखिए पांच कार्बन है, एक ऑक्सीजन है, तो हमें ये पता है ऑब्वियसली कि पांच मेंबर की कार्बन की रिंग होगी और ये एक ऑक्सीजन मिलके सिक्स मेंबर रिंग बन जाएगी। तो मैं सात सात दो ही बना देता हूँ ताकि मैं इसको इसमें और इसको इसमें इनकॉर्पोरेट कर सकूँ, ठीक है। अब देखिए ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन सो बराबर में आप स्टार्ट कीजिए कैसे, ये यहाँ से ऊपर वाला जो वन है ना ऑक्सीजन के राइट से स्टार्ट होगा यहाँ से। अब इसको ऐसे समझेगा इस, ये माइनस प्लस माइनस प्लस, ये ट्रिक है बेसिकली। अगर कोई आपका राइट में है तो वो पॉजिटिव होगा, समझ राइट में तो पॉजिटिव होगा। कोई अगर राइट में है पॉजिटिव तो उसको नेगेटिव कर दो, ठीक है? और अगर कोई नेगेटिव है उसको पॉजिटिव कर दो, यानी अगर कोई नीचे इसमें लेफ्ट में है तो वो पॉजिटिव हो जाएगा, राइट में है तो पॉजिटिव हो जाएगा। समझ में आ रहा है अब कैसे? देखिए ओ एच है, ओ एच राइट में है पॉजिटिव, यानी इसको मुझे नेगेटिव कर देना है, यानी नीचे। क्यों? क्योंकि देखिए इसमें इस तरह के डंडे लगेंगे, समझ में आ रहा है? तो वन ओ एच राइट में है यानी नीचे कर दिया, तो इसमें ये वाला इसमें लिख देता हूँ ओ एच और एच ऊपर आ जाएगा। फिर टू पे एच राइट में है तो यानी नीचे आ जाएगा, ओ एच लेफ्ट में है तो यानी ऊपर आ जाएगा, नेगेटिव था यानी पॉजिटिव कर दो। सिमिलरली ओ एच लेफ्ट में है तो यानी ओ एच ऊपर और एच यहाँ। सिमिलरली ओ एच राइट में है तो नीचे आ जाएगा इसमें, यहाँ एच। सिमिलरली इस पे क्या है, एक ये ओ तो ये हो ही गया था, यानी C H two O H नीचे है यानी नेगेटिव, इसको पॉजिटिव कर दोगे यानी ऊपर आ जाएगा, यानी C H two O H और ये हो गया एच। समझ में आया? सिमिलरली इसको इनकॉर्पोरेट कर लीजिए, ये वाली जो बाकी की सारी वैलेंसीज थी ये तो सेम थी, तो यानी C H two O H H H O H O H H O H H, ये तो सेम रहेगी, बस ये वाला जो था ये आ जाएगा यहाँ, चेंज हो जाएगा। जो लेफ्ट में था यानी नेगेटिव पॉजिटिव आ जाएगा, यानी ऊपर ओ एच और ये नीचे एच। समझ में आ गया? बस इसमें से देख लीजिए कौन सा आपका ऑप्शन मैच कर रहा है। तो अगर आप इसमें देखोगे जो ऑप्शन नंबर टू है वो आपका मैच कर रहा है। कैसे? ये देखिए ये नीचे लिखा नहीं है लेकिन ये एच ही है, कंफ्यूज मत हो ना आप, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर जो टू है इज योर करेक्ट आंसर, यानी जो अल्फा था अल्फा वाला है, ये क्या हो गया बीटा वाला। समझ में आया? सो आई होप गाइज आपको समझ में आया होगा ये सारे क्वेश्चन।